नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट असामलेकुम नई सुभा इंडिपेंडेंट लिविंग प्रोग्राम की ब्यूटी टिप्स के साथ मैं हू नादिया अगर आप हेर फॉल कंट्रोल करना चाहते हैं और हेर री ग्रोथ भी चाहते हैं तो एक बोल में 3 टेबल स्पून मेथी दाना यानि फैन्यू ग्रीक सीड्स डालें इसमें एक इंच अद्रक का टुकडा कुचल कर डाल दें और साथ ही 6-7 लॉंग भी शामिल कर दें और 2-3 ग्लास पानी डालकर ओवर नाइट के लिए कवर करके रख दें नेक्स टे ये तमाम जीज़ें एक पैन में डालें और चूले पर बॉयल करने रखें और जब पानी हाफ रह जाए तो फ्लेम आफ कर दें और इसे ठंडा होने दें ठंडा होने के बाद इस मिक्सटर को हाथ से अच्छी तरह से मस लें ताके मेथी दाना, अदरक और लॉंग की तमाम प्रॉपिटीज पानी में रिलीज हो जाएं इसके बाद एक मलमल का कपड़ा लेकर इस मिक्सटर को चान लें और फिर इसमें ऐलोवेरा जेल और कोकोनट ओयल शामल करके किसी भी ब्लेंडर में डाल कर अच्छी तरह से ब्लेंड कर लें सीरम रेडी है, अगर आप इसकी कंसिस्टेंसी ठिक करना चाहते हैं तो इसमें ऐलोवेरा जेल की कॉंटिटी ज्यादा कर सकते हैं इस सीरम को इस्तमाल करने के लिए शैंपू से एक घंटा पहले बालों को ब्रश करें और सीरम को स्केल्प यानि बालों की जड़ों पर अपलाए करें और इसके बाद लेंथ और टिप पर भी अच्छी तरह से अपलाए करके एक घंटे के लिए छोड़ दें और फिर शैंपू करें दो से तीन बार की अपलिकेशन के बाद ही आपको हेर फॉल में वाज़िक कंट्रोल दिखाई देगा और इसके साथ सथ हेर ग्रोथ भी स्टार्ट हो जाएगी विंटर्स में आप कोकोनेट ओयल को मस्टेड ओयल से रिप्लेस कर सकते हैं तो ये तो थी आज की सिंपल और जबर्दस ब्यूटि टिप तिल नेक्स टाइम अलाहने के बान ये मालमाती मवाद नई सुभा की जानिब से पेश किया गया अपनी आरा के इज़ार के लिए कॉमेंट कीजिए या डिस्क्रिप्शन में दिये गए राप्टे के जराए इस्तमाल कीजिए